बच्चों SSC GD 2025 अगर आपको क्लियर करना है तो हर एक टॉपर जो कहीं से भी बना है एसएससी जीडी में, अब भाई टॉपर ही क्यों, मैं तो हमेशा कहता हूं कि आप टॉपर बनो या आप सिलेक्शन लो या फर्स्ट चॉइस लो, जो भी आपको लेना है। मैं टॉपर को फर्स्ट चॉइस लेने वाले के बराबर मानता हूं इसमें, चाहे किसी की एक रैंक है भाई, वो भी तो फर्स्ट चॉइस लेके जाएगा। अगर आप फर्स्ट चॉइस पे ही असम राइफल डाल देते हो तो आप टॉपर, और आपको असम राइफल मिल गई तो आप टॉपर हो इसके। आपने फर्स्ट चॉइस डाली सीआईएसएफ, आपको सीआईएसएफ ही मिल गई तो आप टॉपर हुए। और आपने डाली एसएसएफ, आपको एसएसएफ ही मिल गई तो आप ही तो टॉपर हुए। तो भाई टॉपर को क्या मिलता है? टॉपर को भी तो फर्स्ट रैंक, फर्स्ट चॉइस ही मिलती है अपनी। तो भाई मैंने पहले भी बोला है, अब भी बोल रहा हूं, एक तो जब आप फॉर्म भरोगे मैं भरवाऊंगा आपका, आपको चॉइस जिस तरह से दूं वैसे ही भरना, वरना बाद में बोलते सर मैंने फर्स्ट चॉइस मेरे इंटरनेट वाले ने बीएसएफ डाल दी। अब बच्चा रैंक लेके आई, एक बच्ची, पिछले एग्जांपल बता रहा हूं, उस बच्ची की रैंक है वन, बच्ची की रैंक वन और चॉइस डली हुई है उसकी बीएसएफ। उसको तो कोई भी चॉइस मिल जाती, उसको तो कोई सी भी नौकरी मिल जाती, लेकिन बीएसएफ की सबसे कम कट ऑफ जाती है और उसने फर्स्ट चॉइस बीएसएफ चुन रखी है, बीच में कभी चेंज नहीं कर सकते। अब आप, अब आपको बीएसएफ ही लेनी पड़ेगी। तो मैंने उस बच्ची से पूछा कि आप बीएसएफ ज्वाइन करोगे? उसने कहा हाँ मुझे करनी पड़ेगी, मेरे परिवार की स्थिति ऐसी है। तो उसका अब वो इंटरनेट वाले का फॉल्ट नहीं, आपका फॉल्ट है, तो वो थोड़ा ध्यान से भरना। तो बीएसएफ ही ज्वाइन करना पड़ा था उस बच्ची को रैंक वन लाने के बाद भी, ठीक है। चलिए अब बच्चों में मॉक टेस्ट आज से शुरू करवा दिए आपके एसएससी जीडी के। एसएससी जीडी के मॉक टेस्ट आज बारह, बारह वो है आज मई, बारह मई से शुरू हो चुके हैं बच्चों। और ये कब तक चलेंगे? क्योंकि आपका एग्जाम है दिसंबर में, तो ये दिसंबर तक कंटिन्यू चलेंगे हर संडे। बहुत इंपॉर्टेंट है क्या मॉक टेस्ट? क्योंकि हर बच्चा ये बोलेगा जो भी सेलेक्ट होगा, जब मैं आपको सम्मान समारोह में बुलाऊंगा, अपने हाथों से हम आपको टी शर्ट मेडल देंगे, तो उस टाइम पे हर बच्चा ये कह रहा होगा सर मॉक टेस्ट ने बड़ी हेल्प की थी। क्योंकि मॉक टेस्ट ही वो चीज है, क्योंकि जब बहुत सारे बच्चे ऑफलाइन पढ़ते थे पहले अपने अपने अच्छे अच्छे टीचर्स से, और ऑफलाइन में और ऑनलाइन में क्या फर्क आया? यही तो फर्क आया कि सर ऑफलाइन में ना मैं अपने साथ के बच्चे से देख पाता हूं मैं कहां चल रहा हूं, ये कहां चल रहा है, लेकिन आप उन्हीं दो सौ चार सौ बच्चों में देख पाते थे। ऑनलाइन में आ गए, मॉक टेस्ट ये बताता है कि आप पचास हजार बच्चों में यहां चल रहे हो, तो भाई साहब असली कंपटीशन तो यहां पता चलता है। उस एक कमरे के अंदर ऑफलाइन में आप सबसे होशियार भी हो गए तो ऐसा भी हो सकता है कि उस कोचिंग से एक भी सेलेक्ट ना हो, आप होशियार होकर भी रह जाओ, ये भी तो चांस है। लेकिन यहां ऐसा नहीं होगा, क्योंकि आपको इतना पता है कि आप बेस्ट प्लेटफॉर्म पे SSC GD के लिए शायद ही कोई, कोई भी, चाहे कोई पहले सेलेक्ट हुआ हो या ना हुआ हो, हर कोई ये सजेस्ट करता मिल जाएगा इससे बेस्ट प्लेटफॉर्म नहीं है। अगर कोई नौकरी दिला सकता है एसएससी जीडी में तो ये प्लेटफॉर्म दिला सकता है, ठीक है। हर स्टेट के बच्चे को ये बात बता देना चाहता हूं। मिनी मॉक सत्ताईस अगस्त के बाद शुरू होंगे। बच्चों एक मॉक एनालिसिस होता है जिसको मैं आपको हर संडे आकर के करवाता था, पिछली बार भी कराया था। उसमें क्या बताता हूं बच्चों, आप यहां चल रहे हो, आपके इतने मार्क्स हैं, एक सौ साठ में से आपके मान लीजिए नब्बे मार्क्स हैं, लेकिन इस टेस्ट में आपके एक सौ बीस होने चाहिए थे, तो आपको पता लगेगा अच्छा थर्टी मार्क्स मेरे कम रह गए, मैं अगले में कोशिश करूंगा। तो मॉक एनालिसिस का यह फायदा होता था, बच्चा कोशिश करता था। फिर मैं बताता था आज के टेस्ट में मैथ्स में इतने होने चाहिए थे, बच्चा देखता था कि यार मैथ्स में मेरे ठीक है, जितने सर बताया उतने ही है। रीजनिंग में इतने होने चाहिए थे, बच्चा देखता है ओ मेरे तो रीजनिंग में कम रह गए, जितने सर ने बताया उससे कम रह गया, बाकी सब सही चल रहा हूं, रीजनिंग कमजोर है, इस पे काम करना है। तो मॉक एनालिसिस भी शुरू करूंगा, पर अभी नहीं, वो फॉर्म आने के बाद ही शुरू होगा, ठीक है। अब एसएससी जीडी की बुक्स कब तक आएंगी? मिनी मॉक भी तभी शुरू होंगे, अभी कोई अर्थ नहीं है उसका। एसएससी जीडी की बुक्स बच्चों जो दस जून आएगा, हम हर महीने की 10 तारीख को बुक पे ऑफर चलाते हैं। मेरा मन है अपने अंदर से कि SSC GD को जब फर्स्ट टाइम मैं आपके लिए लेकर के आऊं ऑनलाइन सेल पर, तो पहली बार मैं उसको सेल पर लेके आऊं, मतलब उसको ऐसा करूं कि हर गरीब बच्चे तक किताब पहुंचे, जितना उनका एमआरपी उसके आधे में आपके घर तक पहुंचा दूं। ये मेरी कोशिश है, ये 10 जून को ही मैं कर दूंगा आपके लिए, ठीक है। तो मेरी कोशिश है कि 10 जून के ऑफर में आपकी SSC GD की बुक्स भी शामिल हो जाएं, हम उन पर तेजी से काम कर रहे हैं, ठीक है। नए बच्चे जिन्होंने तैयारी अभी शुरू की है वो मॉक टेस्ट दे या नहीं, तो मेरा सुझाव है कि जो अभी अभी तैयारी में आया है, जिसने अभी बारहवीं की है, वो मॉक टेस्ट अभी ना दे, बिल्कुल ना दे। लेकिन जिसने पहले तैयारी कर रखी है, मैं एक बार और ढंग से करना चाहता हूं, वो मॉक टेस्ट देता हुआ चले साथ में। जो पहली बार किसी एग्जाम में बैठेगा वो प्लीज मॉक टेस्ट मत देना अभी। कब दे फिर वो मॉक टेस्ट? वो अभी अपने टीचर के अकॉर्डिंग चले कि भाई ये बोल रहा है टीचर तो यही करना है मुझे, इसके अलावा कुछ नहीं करना, वो इतना कर ले। अगर बुक की जरूरत है क्या बैच के साथ? हाँ, इन बुक्स को आप बुक्स तो तब भी कोई ना कोई आपको रखनी चाहिए, मैं बोलता हूं सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाती है। ये ना लें तो कोई और आपके पास मैथ्स की बुक है उससे सवाल कर लें, पर बुक होनी चाहिए, ठीक है। ये मेरा मेरा मतलब आपके लिए सुझाव है। तो बच्चों वो मॉक टेस्ट दें या नहीं तो नहीं दें, लेकिन जिसकी थोड़ी भी तैयारी पहले से है तो वो मॉक टेस्ट देना शुरू कर सकता है आज से, ठीक है। ये मेरे आपको पर्सनल सुझाव है। कुछ बच्चे।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope बढ़िया होंगे। तो दोस्तों आ, आप में से कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने SSC GD जो है 2023 दिया और 2024 में जो 27 अगस्त को जो वैकेंसी आने वाली है उसको भी देंगे। और आपका SSC GD 2024 जो वैकेंसी है जो अभी इसका रिजल्ट नहीं आया है, आ, तो उसमें आपका कितना स्कोर बन रहा है तो आप ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और आपका जो है एग्जाम किस शिफ्ट में था ये भी बताना। तो आपका जो रिजल्ट है वो इलेक्शन की वजह से थोड़ा डिले हो रहा है उस वजह से, आ, क्योंकि सत्ताईस अगस्त की जो वैकेंसी आने वाली है तो उसको देखते हुए ये जो रिजल्ट बहुत जल्दी आना चाहिए था, लेकिन नहीं आया। उसकी वजह है इलेक्शन, क्योंकि इलेक्शन में क्या है कि रिजल्ट देके आपका फिजिकल होना है, तो रिजल्ट इसलिए तुरंत थोड़ा डिले कर दिया है। रिजल्ट देके तुरंत ही आपका फिजिकल होगा, तो आपका जो अच्छा स्कोर बन रहा है तो अपना जो है आप फिजिकली तैयारी करते रहिए।